अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं या फिर बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ साथ कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। ये ट्वेंटियथ नवंबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स नवंबर तक की आपकी tarot रीडिंग्स हैं, tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces यानी कि धनु, मकर, कुंभ, मीन राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ पेंटिकल्स। सबसे पहली चीज़ पेंटिकल्स का कार्ड है, तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके से गेन, फ़ायदा इस वीक यहाँ तो हो रहा है, या फिर कैसे you know जो भी गेन आप चाहते हैं, जो भी प्रॉफिट आप चाहते हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड आपको हो, आप उस पर फोकस कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड एफर्ट कर रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे किंग का कार्ड है तो कुछ के लिए हो सकता है कोई मेल फिगर है या फीमेल हैं जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज हैं, उनकी तरफ से एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज रह रही हैं और कहीं मनी, पैसे से रिलेटेड ज़्यादा ये एक कोऑपरेशन, एक सपोर्ट रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी से एक्सपेक्ट कर रहे हैं और कहीं उसी से ही रिलेटेड इश्यूज, मसले हैं एंड बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक होके चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक कंफर्ट, एक लग्जरी, एक फ़ायदा या तो हो रहा है या फिर इस वीक आपको लग रहा है कि यस अब वो एक फाइनेंशियल गेन आप हासिल कर लेंगे जो आपने चाहा था या फिर जो आप चाहते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं और कहीं बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे दोनों ही फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी फोकस रहता हुआ दिख रहा है। और फिर से कहूँगी गेन, फ़ायदा भी दोनों ही फ्रंट्स में किसी न किसी लेवल से होता हुआ दिख रहा है। कभी-कभी क्या होता है कि डायरेक्ट you know एक फाइनेंशियल गेन होता है, एक फाइनेंशियल सपोर्ट होती है या फिर मनी हमारे हाथ में आता है। कई बारी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड हमें कंफर्ट मिलता है, हमें लग्जरी मिलती है, तो वो भी एक तरीके का गेन ही होता है। तो इसीलिए मैंने कहा कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड अगेन मनी, पैसा, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड एक गेन, फ़ायदा रहता हुआ दिख रहा है।
क्योंकि यहाँ पे देखिए एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड हार्डवर्क की बात करता है, डेडिकेशन की बात करता है, डिवोशन की बात करता है। तो कहीं पर्सनल फ्रंट में जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड बहुत डिवोटेडली एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं, इतना ज़्यादा कि आप आउटकम पे भी नहीं फोकस कर रहे होंगे। आपको ये भी इस वीक नहीं मैटर करेगा कि आपको कितना गेन होता है, कितना फ़ायदा होता है। इस वीक सिर्फ आप अपने कर्म, अपने एफर्ट पे फोकस कर रहे हैं। और देखिए गीता में भी लिखा हुआ है, कर्म करें फल की इच्छा ना करें। और जब हम ऐसी एनर्जीज में रहते हैं तो जो हमारे लिए बेस्ट होता है आउटकम वही हमें मिलता भी है। क्योंकि कितनी बारी हम कोई काम कर रहे होते हैं इस इंटेंशन के साथ कि भाई ये चीज़ हमें मिल जाए, ये एक आउटकम, ये एक रिजल्ट हमें मिल जाए, लेकिन you know हमें ऐसा लगता है कि वो हमारे लिए बहुत अच्छा है, लेकिन वो आउटकम, वो रिजल्ट हमारे लिए अच्छा नहीं होता है। इसीलिए कहते भी हैं कि you know again कर्म करो, फल की इच्छा मत करो, क्योंकि फल यूनिवर्स को डिसाइड करने दो, वो हमारे लिए बेहतर जानते हैं, उन्हें बेहतर पता है कि हमारे लिए क्या अच्छा है। तो कहीं ऐसी ही एनर्जीज रह रही हैं, जो भी एफर्ट आप कर रहे हैं, मैं ये नहीं कहूँगी कि जैसा रिजल्ट आप चाहते हैं वैसा आपको मिलेगा, बट डेफिनेटली जो रिजल्ट आपके लिए बहुत बेहतर है, ठीक है, वही आपको ज़रूर मिलेगा। एंड guidance से आप लोगों के लिए डिटैच का कार्ड है। बहुत ही क्लियर मैसेज है कि कोई भी काम करें एक डिटैचमेंट के साथ करें। मैंने काफ़ी टाइम पहले एक फ्रेज सुना था, अटैच्ड डिटैचमेंट, मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि देखिए हम लोग ह्यूमन बीइंग्स हैं, पॉसिबल नहीं है कि हम डिटैच हो जाएं। जिस दिन डिटैच हो गए उस दिन तो एनलाइटेंड हो जाएंगे और फिर तो फिर कोई चीज़ परेशान ही नहीं करेगी, क्योंकि दुख का कारण ही अटैचमेंट है ना। भाई ये चीज़ मिल जाए, ये एक अगर ज्वेलरी है तो वो मिल जाए, बेस्ट फ़ोन मिल जाए, या गाड़ी मिल जाए, या घर मिल जाए, तो यही जो चीज़ों की अटैचमेंट होती है वही तकलीफ़ का कारण भी होती है। तो हम कम्प्लीटली तो डिटैच नहीं हो सकते, बट अटैच्ड डिटैचमेंट अगर हम प्रैक्टिस करें और विथ प्रैक्टिस हम अचीव कर लें, यकीन मानिए अपनी ज़िंदगी को आसान कर लेंगे। क्योंकि फिर beyond the point you know outcome से हम इतने इफेक्ट नहीं होंगे, हम सिर्फ अपने कर्म से ही अटैचमेंट रखेंगे। तो कहीं देखिए guidance का कार्ड भी आपको यही मैसेज देता है कि कर्म करें, अपना एफर्ट करें और जो रिजल्ट है वो डिवाइन पे छोड़ दें, यूनिवर्स पे छोड़ दें, जो वो दे वही बेस्ट होगा, यकीन मानिए आपके लिए। तो इसी एक एनर्जी में आप चीज़ों को डील करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Capricorns, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ईगो। और देखिए लिटरली अगर इस कार्ड को देखें तो ईगो की बात करता है और इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में ईगो से ही रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ रह रहा है, कुछ के लिए सीनियर्स बॉसेस के साथ रह सकते हैं। और ओवरऑल के लिए देखें ये कार्ड स्ट्रेस और टेंशन की बात करता है। और अब इस चीज़ को सुन के Capricorns आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि देखिए स्ट्रेस और टेंशन एक्चुअली हम ही क्रिएट करते हैं। एक्सटर्नल लेवल पे सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस थोड़े से चैलेंजिंग होते हैं, थोड़े से you know problematic होते हैं, लेकिन उनको देखकर हम खुद से क्या बात करते हैं, हम खुद को क्या कहते हैं, वही स्ट्रेस और टेंशन क्रिएट करता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी आपके एक्सटर्नल लेवल पे हो रहा है, आप बियॉन्ड द पॉइंट अपनी सेल्फ टॉक को नेगेटिव ना करें। देखिए आप you know घर से बाहर निकलते हैं, ट्रैफिक जाम भी मिलता है, रेड लाइट भी मिलती है, और जब आप इन्हीं चीज़ों पे नेगेटिवली फोकस करके परेशान होते रहते हैं, क्रिप करते रहते हैं, तो आपको स्ट्रेस और टेंशन होना शुरू हो जाता है। लेकिन जब रेड लाइट है और ट्रैफिक जैम है, आप खुद को बोलते हैं अरे इट्स फाइन, ये तो पार्ट एंड पार्सल है, चलो अपने उस दोस्त से बात कर लेते हैं ना जिससे बहुत टाइम से बात नहीं हुई और करना भी चाह रहे थे, या फिर यूट्यूब पे कुछ ऐसा देख लेते हैं जो बहुत टाइम से देखना चाह रहे थे, नहीं देख पा रहे थे, टाइम नहीं था। तो उसी सिचुएशन में हम बड़े रिलैक्स रहते हैं, बड़े काम रहते हैं और वो सिचुएशन हमें परेशान नहीं कर पाती है। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ कि कोई भी सिचुएशन हमारी एक्सटर्नल लाइफ में हो रही हो, हम खुद से क्या कहते हैं उसको ठीक करके कहीं हम इस स्ट्रेस और टेंशन को भी अपने से दूर करते हैं और कहीं एक पीस, एक सुकून मेंटेन कर पाते हैं। तो इस चीज़ का भी आप ज़रूर ख्याल रखें। और ओवर ऑब्सेसिव, ओवर पॉजेसिव भी आप किसी भी चीज़ को लेकर पाएँ खुद के लिए तो उसको भी ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब हम टू मच अटैच हो जाते हैं रिजल्ट से या फिर जो भी चीज़ हमें चाहिए होती है उससे, तो कहीं you know हमें लगता है कि ऐसी एनर्जीज़ के साथ हम उस चीज़ को पा लेंगे, लेकिन एक्चुअली में हम टेंशन में आते हैं, स्ट्रेस में आते हैं, और टेंशन और स्ट्रेस में जो भी काम हम करते हैं वो पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देता, क्योंकि एक नेगेटिव इमोशन होती है और कहीं you know हम अपने रिजल्ट, अपने आउटकम को खुद से दूर करते हैं। तो इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखेंगे, ये वीक अच्छा रहेगा, नहीं तो आप परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द चैरियट का कार्ड है। सबसे पहली बात, चैरियट का कार्ड मूवमेंट की बात करता है, तो कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर उससे रिलेटेड प्लानिंग हो रही है। एंड कुछ के लिए हो सकता है कोई व्हीकल आप खरीदना चाह रहे हैं, खरीद रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड प्लानिंग हो रही है। ब्रॉडर लेवल के लिए ओवरऑल देखें तो कहीं ग्रोथ, प्रोग्रेस पे फोकस कर रहे हैं। जो भी आप अपने लिए पर्सनल फ्रंट में चाहते हैं उसी से ही रिलेटेड बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट, एक पॉजिटिव आउटकम मिलता हुआ भी दिख रहा है। इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि बस you know चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेना है, किसी चीज़ से इफेक्ट नहीं होना है, चाहे जो भी हो, जो चाहते हैं उसको अचीव करना है। तो बहुत ज़बरदस्त एक will power, determination भी रहती हुई दिख रही है। और देखिए जब भी भी ऐसी एनर्जी से हम कोई भी कर्म करते हैं, सक्सेस हमें मिलती ही मिलती है और कुछ ऐसा ही आपके लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। फिर से मेंशन कर दूं, आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड प्लानिंग भी रहती हुई दिख रही है। आप व्हीकल खरीद रहे हैं, खरीदना चाह रहे हैं या फिर उससे रिलेटेड भी प्लानिंग भी इस वीक रहती रह सकती है। एंड guidance से आप लोगों के लिए एम्ब्रेस का कार्ड है। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। जो फिगर है वो दोनों हाथ ऐसे you know open करके यूनिवर्स की तरफ देख रहे हैं। तो ये कार्ड यही कहता है कि जो भी आपकी लाइफ में आ रहा है उसको एम्ब्रेस करें। कितनी बारी होता है ना कि हमें लगता है कि ये चीज़ ठीक नहीं है और you know हम अपने आप को ब्लॉक करते हैं, अपने आप को होल्ड बैक करते हैं और नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं कि कहीं you know इसी की वजह से आगे बहुत अच्छी हमारी लाइफ में चीज़ें रह सकती हैं। तो इन अ वे ये कहता है कि गोइंग विद the flow वाली एनर्जीज़ में रहें, एक्सेप्टेंस मोड में रहें, यूनिवर्स पे कंप्लीट सरेंडर करते हुए चीज़ों को ज़रूर करें। एंड एस्ट्रोलॉजी से the moon का कार्ड है, इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ की बात करता है। और ये गिविंग एंड रिसीविंग सब Aquarius के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए मनी, पैसे से रिलेटेड आदान प्रदान स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। कुछ के लिए आइडियाज़ से रिलेटेड रह सकता है, आपके मन में कोई बहुत अच्छा आइडिया आ रहा है, आप शेयर कर रहे हैं अपने कुलीग, कोवर्कर, सीनियर्स, बॉसेस से, या फिर उनके मन में कोई बहुत अच्छा आइडिया आ रहा है वो आपसे शेयर कर रहे हैं। तो देखिए हम ये भी कह सकते हैं शेयरिंग एंड केयरिंग वाली एनर्जीज भी इस वीक रह रही हैं। कुछ के लिए इमोशनल मेंटल लेवल पे किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज रह रही हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि अगर आपको किसी हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है, आपको मिल रहा है, और अगर आपके किसी कुलीग कोवर्कर को ज़रूरत है तो आप वही हेल्प वही सपोर्ट देते हुए दिख रहे हैं। फिर से कुछ के लिए मनी, पैसे से रिलेटेड हेल्प सपोर्ट हो सकता है, कुछ के लिए मेंटल इमोशनल रह सकता है। और देखिए जब भी ये कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि एक बैलेंस इन्हीं एनर्जीज में ज़रूर मेंटेन करें, क्योंकि कोई भी चीज़ जब ज़रूरत से ज़्यादा होती है या फिर ज़रूरत से कम होती है तो हमें परेशान करती है। इसी तरीके से देखिए जब हम ज़रूरत से ज़्यादा किसी को हेल्प और सपोर्ट करते हैं, हमारी एक्सपेक्टेशंस उनसे बढ़ जाती हैं और फिर किसी भी रीज़न की वजह से वो उस तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते हैं, हम हर्ट होते हैं, परेशान होते हैं। इसी तरीके से जब हम ज़रूरत से ज़्यादा किसी से किसी भी चीज़ की हेल्प सपोर्ट ले लेते हैं तो कहीं you know उनकी एक्सपेक्टेशंस हमसे बढ़ जाती हैं और हम उस तरीके से नहीं रिस्पॉन्ड कर पाते हैं, तो फिर वो हर्ट होते हैं और कहीं हमारे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स इश्यूज रहते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि गिविंग एंड रिसीविंग बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ हैं, शेयरिंग एंड केयरिंग भी बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज़ हैं, बट जब हम बैलेंस वे में करते हैं तो फिर लॉन्ग रन तक ये चीज़ें रहती हैं, हमारे रिलेशनशिप्स अच्छे रहते हैं, हमारी लाइफ में चीज़ें भी ठीक ठाक रहती हैं। लेकिन जब भी भी इनमें बैलेंस बिगड़ता है तो हमारी लाइफ में भी बैलेंस बिगड़ता है और हम परेशान होते हैं। तो फिर से इस चीज़ का ख्याल रखें, अदरवाइज़ ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड तो देखिए सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए अगेन जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है आप वेकेशन पे जा रहे हैं या फिर वेकेशन प्लान कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई गेट टुगेदर आप प्लान कर रहे हैं या फिर कोई गेट टुगेदर हो रहा है। और ऐसे ही देखिए सेलिब्रेशन के लिए भी या तो हो रही है या फिर आप प्लान कर रहे हैं या फिर उसी से रिलेटेड डिस्कशंस चल रहे हैं। कुछ के लिए change of place, change of residence, change of location भी रहता हुआ दिख रहा है और ये चेंजेस कहीं पॉजिटिव ही रहते हुए दिख रहे हैं, एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आपकी लाइफ में लाते हुए दिख रहे हैं। और अगर ये सब चीज़ें नहीं हो रही हैं तो सिंपली जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, आप उनके साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, ज़्यादा you know एक टुगेदरनेस इस वीक रह रही है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए डार्केस्ट फियर्स का कार्ड है। तो देखिए ये वीक ओवरऑल के लिए ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन कभी-कभी डीप इनसाइड हमारे मन में कोई एक फियर होता है जिसको हम खुद भी नहीं एक्सेप्ट करते हैं और कहीं वो फियर हमें मन ही मन किसी लेवल पे परेशान कर रहा होता है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि जो भी फियर आपके मन में है आप थोड़ा सा you know खुद के साथ बैठ के कैसे उस फियर को अपने मन से निकाल सकते हैं उसके ऊपर ज़रूर फोकस करें। एंड अदरवाइज़ ऑल्सो मैंने बहुत बारी Aquarius आपको बोला है, ये जो फियर्स होते हैं ना, ये कुछ नहीं होते हैं, ये हमारा एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस होता है या फिर एक नेगेटिव सेल्फ टॉक होती है। और जब हम पॉज करके इसी सेल्फ टॉक को पॉजिटिव कर लेते हैं तो ये फियर्स भी चले जाते हैं और कभी-कभी क्वेश्चन करने से भी ये फियर्स चले जाते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरा इंटरव्यू है और मुझे बहुत डर लग रहा है कि पता नहीं मैं क्लियर करूँगी नहीं करूँगी, और जब भी, भी देखिए डर लग रहा होता है, एक नेगेटिव आउटकम हम सोच लेते हैं और कहीं हम उसी नेगेटिव आउटकम पे फोकस करते हैं, खुद को और परेशान करना शुरू कर देते हैं। और जब हम पॉज करके खुद से पूछते हैं क्या ये एब्सोल्युटली ट्रुथ है कि मैं इंटरव्यू नहीं क्लियर कर पाऊँगी, और देखिए एक बारी पूछने से कुछ नहीं होगा, आपको तीन, चार, पाँच, छः और ज़रूरत पड़े तो सात आठ बारी भी खुद से यही सवाल पूछना है। और जब आप ऐसा करेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि ये ट्रूथ नहीं है। और अगर आपने पढ़ाई नहीं करी है, फॉर एग्जांपल you know आप अपने अपने आप से ये सवाल पूछ रहे हैं और आपके मन में आता है कि यार पढ़ाई नहीं करी तो कैसे क्लियर होगा, तो एक सल्यूशन आपको मिला, आप पढ़ाई करेंगे। और दूसरा एक, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी है तो आपके मन में अंदर से आवाज़ आएगी कि जब अच्छे से पढ़ा है तो क्या क्यों नहीं होगा क्लियर, हो जाएगा ना। और ये ज़िंदगी का कोई आखिरी इंटरव्यू तो है नहीं, पॉइंट वन परसेंट नहीं हुआ, हमने अच्छे से पढ़ाई करी है, फिर से दे देंगे। एक पोइट्री भी बचपन में हम सब लोगों ने सुनी होगी, पढ़ी होगी, लर्न करी होगी, try again until you succeed. तो जब देखिए इस तरीके की एक पॉजिटिव सेल्फ टॉक होती है तो जो प्रॉब्लम होती है उसका हल सोल्यूशन हमें मिलता है, एक क्लैरिटी आती है, फियर्स गायब होते हैं। तो इसको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ बेज इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ पेंटिकल्स। और देखिए पेंटिकल्स का कार्ड है तो कहीं बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे आप बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होके चीज़ों को करना चाह रहे हैं। आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं ले रहे हैं, नहीं लेना चाह रहे हैं और जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड एक कॉन्क्रीट प्लानिंग आप करते हुए दिख रहे हैं, क्या आपके नेक्स्ट स्टेप्स होने चाहिए, क्या आपको नेक्स्ट करना चाहिए। और फिर से मैं कहूँगी बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं। और कहीं देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि आप सेफ्टी सिक्योरिटी पे इतना ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है, आप उसको भी कहीं इतनी अहमियत नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना बहुत अच्छी बात होती है। लेकिन जब ओवर ये एनर्जीज हो जाती हैं जहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ यही सोचते रहते हैं कि बस you know हम कहीं फेल ना हो जाएं, हमने सिर्फ सेफ तरीके से चीज़ों को करना है, तब कहीं हम अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते हैं और हम उनको मिस करते हैं, आगे चलकर परेशान होते हैं। अदरवाइज़ देखिए ये वीक काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी पेंटिकल्स का कार्ड है तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारे Pisces या फिर कुछ Pisces को गेन भी होता हुआ दिख रहा है। एंड अगर गेन नहीं भी हो रहा है तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें ठीक ठाक रहती हुई दिख रही हैं। कभी-कभी होता है ना कि हमें एक इमीडिएट गेन होता है जहाँ पे हमारे हाथ में मनी आता है, कई बार ये एक इनडायरेक्ट गेन होता है कि एक कंफर्ट है, एक you know हमारी प्लानिंग ऐसे चल रही है, चीज़ें इस तरीके से आगे बढ़ रही हैं कि हमें एक एश्योरेंस होता है कि भाई मनी से रिलेटेड या फिर किसी भी मटेरियलिस्टिक चीज़ से रिलेटेड गेन फ़ायदा होगा। तो देखिए ये तो रह ही रहा है, but at the same time आप बहुत सेफ सिक्योर होकर अगर you know खुद को चलते हुए पाएँ तो भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन इन द प्रोसेस अगर कोई अपॉर्चुनिटी को आप बहुत ही ज़्यादा एनालाइज कर रहे हैं, इतना ज़्यादा कि आप किसी भी तरीके का रिस्क ही नहीं लेना चाह रहे हैं, तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि जब तक हम कैलकुलेटेड रिस्क नहीं लेते हैं तब तक लाइफ में सक्सेस को भी नहीं हम पा पाते हैं। तो नटशेल में मैं आपको यही कहूँगी कि कैलकुलेटेड रिस्क अगर लेने की ज़रूरत पड़े इस वीक तो ज़रूर लें। अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ फिर से कहूँगी आ सकती हैं एंड मनी, पैसे से रिलेटेड या तो डायरेक्ट गेन या फिर इनडायरेक्ट गेन ज़रूर इस वीक किसी न किसी तरीके से रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही पेंटिकल्स के कार्ड्स हैं, तो ओवरऑल चाहे प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो, बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं। पर्सनल फ्रंट के लिए देखें तो एसेस कहीं नई बिगनिंग की बात करते हैं, तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक नई बिगनिंग भी होती हुई दिख रही है। अब देखिए ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी।
कुछ के लिए नया घर, कुछ के लिए नया ऑफिस, कुछ के लिए नई गाड़ी। और देखिए ये नई चीज़ या तो आ रही है या फिर इससे रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, इससे रिलेटेड डिस्कशंस हो रहे हैं, इससे रिलेटेड सोच चल रही है, इसी पे ही फोकस रहता हुआ दिख रहा है। तो फिर से कहूँगी कि ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी, लेकिन प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे ज़्यादा रहती हुई दिख रही है और मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। जैसे होता है ना, आपने कोई बड़ी परचेज़ अगर करनी थी, आप नहीं कर पा रहे थे, नहीं कर रहे थे, तो इस वीक या तो कर रहे हैं या फिर करने के बारे में सोच रहे हैं या उसी से रिलेटेड कोई एक एक्टिविटी रह रही है। एंड कुछ के लिए जैसे मैंने आपको बताया नया घर, नई गाड़ी, नई ज्वेलरी, कुछ भी ऐसा नया भी हो सकता है आप ले रहे हैं। कुछ के लिए नया रूटीन हो सकता है। आपका अगर पीछे इतना कोई you know proper routine नहीं था और आप बहुत टाइम से सोच रहे थे कि भाई एक रूटीन, एक डिसिप्लिन अपने लिए बनाएं, तो हो सकता है नया रूटीन बना रहे हैं। कुछ के लिए नया कोई फ्रेंड भी हो सकता है जिससे ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। तो देखिए पॉसिबल नहीं है कि मैं स्पेसिफिकली आपकी सिचुएशन को मेंशन करूं, बट ओवरऑल के लिए कहीं बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ें हो रही हैं, कोई नई चीज़ भी हो रही है, करना चाह रहे हैं या उससे रिलेटेड प्लानिंग सोच रह रही है। एंड मनी पैसे से रिलेटेड ये पूरा वीक दोनों ही फ्रंट्स के लिए ठीक ठाक बढ़िया जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट बोलूँगी कि खाली मनी पैसे से रिलेटेड नहीं, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से भी रिलेटेड काफ़ी अच्छा ये वीक रहता हुआ दिख रहा है। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए हीलिंग बिगिंस का कार्ड है, बहुत क्लियर मैसेज है। पीछे कोई चीज़ आपको हर्ट कर रही थी, परेशान कर रही थी, उसी से रिलेटेड हीलिंग भी इस वीक होती हुई दिख रही है, या फिर वो चीज़ से रिलेटेड एक चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं, या इस वीक उसकी शुरुआत होती हुई दिख रही है। तो इन अ वे देखिए ये कार्ड भी किसी चीज़ के शुरू होने की बात करता है, क्योंकि फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सबके लिए ये शुरुआत, ये बिगनिंग थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगी, लेकिन कहीं पॉजिटिव चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से एरीज साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of red, rust, maroon आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।